आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है particle moving in a plane पे। क्वेश्चन में क्या बोला है, particle moves in x y plane according to the law x is equal to four sine sixty and y is equal to four multiply by one minus cos sixty. The distance traversed by particle in four second. तो हमें क्या बताना है, डिस्टेंस बताना है, ठीक है। और इसके लिए हमें क्या चाहिए होगी, स्पीड चाहिए। अब देखो हमें पोजीशन दे रखा है x और y में, तो हम क्या कर सकते हैं, velocity in x and y निकाल सकते हैं डिफ्रेंशिएट करके, फिर उसका मैग्नीट्यूड ले लेंगे तो स्पीड आ जाएगी और स्पीड को इस टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा, ठीक है। तो जो चीज़ें पहले गिवन है वो लिख लेते हैं। सबसे पहले हमें गिवन है x गिवन है, ठीक है, v नहीं x गिवन है, और ये कितना है, x is equal to four sine sixty, है ना, और y गिवन है, y की वैल्यू कितनी है, four whole multiply by one minus cos sixty. अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर देंगे, मतलब पहले एक बार इसको, तो ये हमें क्या दे देगा, वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन, ठीक है। वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन क्या हो जाएगा, d x by d t, और अगर इसका हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो फोर तो कांस्टेंट है, ऐसे ही रहेगा। साइन का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, कॉस सिक्सटी, और इसके अंदर एक फंक्शन है उसका भी डिफ्रेंशिएशन करेंगे, है ना, तो मतलब सिक्सटी का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, सिक्स, तो उसको यहाँ लिखने की बजाय मैं यहाँ, यहाँ आगे लिख दे रहा, ठीक है, वरना कंफ्यूजन होगी कि सिक्स टी के साथ तो कहीं ये सिक्स मल्टीप्लाई में नहीं है, है ना। तो we x हमारे पास क्या आ गया, twenty four into cos sixty. अब हम ऐसे ही क्या निकाल लेते हैं, v in y direction, तो v in y direction d y नहीं, v in y direction क्या हो जाएगा, dy by d t, ठीक है। तो इसको थोड़ा मतलब अगर ऐसे लिखें, ये हो जाएगा four minus four cos sixty, मतलब इसको ऐसे लिख सकते हैं, फोर को अगर अंदर मल्टीप्लाई कर दे तो four minus four cos sixty, ठीक है। अब इसका अगर डिफ्रेंशिएशन करेंगे, फोर का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, जीरो, और इसका डिफ्रेंशिएशन माइनस का माइनस एज इट इज आएगा, फोर भी एज इट इज रहेगा। कॉस का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, माइनस साइन टी, ठीक है। कॉस का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, माइनस साइन, तो वो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, और इसका डिफ्रेंशिएशन हो गया साइन सिक्सटी, और फिर इसके अंदर जो फंक्शन है उसका भी डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो यहाँ क्या मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स, ठीक है। और ये सिक्स इधर जाके फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा।
तो v in y direction भी क्या आ गया, 24 साइन 60, ठीक है, और v in x direction ये आ गया। अब हमें क्या निकालनी है, स्पीड निकालनी है, ये वेलोसिटी है डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में। तो स्पीड के लिए हम क्या करेंगे, स्पीड क्या हो जाएगी, मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ दिस दोनों की वेलोसिटी का, तो वो क्या हो जाएगा, v in x direction का square plus v in y direction का स्क्वायर अंडर रूट में। समझ गए। अब इसको अगर हम करेंगे मतलब स्क्वायर करके रूट में, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे we x तो आ जाएगा 24 कॉस 60 का होल स्क्वायर, ठीक है, और v in y direction क्या आ जाएगा हमारे पास, प्लस 24 साइन ऑफ 60 का होल स्क्वायर। समझ गए, यहाँ कुछ कॉमन आ रहा है, बिल्कुल 24 का स्क्वायर, तो ये हम 24 बाहर ले लेंगे और अंदर क्या बच जाएगा, कॉस 60 का whole square plus sine 60 का होल स्क्वायर। तो ये क्या बन रहा है, ये cos square theta plus sine square theta बन रहा है, ठीक है। देख सकते हो टीटा का काम 60 कर रहा है, और cos square theta plus sine square theta की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है। समझ गए, क्या होती है, 1 होती है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं जो v आ गया वो कितना आ गया, 24 मीटर पर सेकेंड। ये हमारे पास क्या आ गई, स्पीड आ गई, समझ गए ना, क्योंकि ये हमने मैग्नीट्यूड लिया है दोनों वेक्टर का, तो मैग्नीट्यूड हमें स्पीड देती है। अब हमें क्या निकालना है लेकिन डिस्टेंस, तो डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस होता है स्पीड इनटू टाइम। स्पीड हमने निकाली हुई है कितनी, 24 मीटर पर सेकेंड, और टाइम हमें दे रखा है कितना, 4 सेकेंड में हमें निकालना है डिस्टेंस। तो यहाँ 4 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको अगर मल्टीप्लाई करोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, 96 मीटर। हमारा आंसर फाइनल क्या हो जाएगा, 96 मीटर। अगर ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन फर्स्ट इज करेक्ट, ठीक है। Thank you guys for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।